Hello everyone, welcome to Odisha traders a chart master group. तो ट्यूसडे के लिए NIFTY AND BANK NIFTY का एनालिसिस करेंगे। इससे पहले आज का जो कॉल्स आपको दिया गया था, दो कॉल दिया गया था, जिसमें कि पहला वाला एक सी का कॉल था, जिसमें आपको 50 टू 60 पॉइंट का मूवमेंट आपको देखने को मिला, लगभग 70 पॉइंट का मूवमेंट देखने को मिला। और जो हीरो जीरो जैसा छोटा सा कॉल दिया गया था, इसमें भी आपको डबल होते हुए नजर आया मार्केट में, ठीक है। तो फ्राइडे को जो भी जितना भी थोड़ा सा लॉस हुआ था आपका, वो आज रिकवर हो गया है। जैसे कि हम वादा किए थे कि एक बार कभी-कभी ऐसा हो जाता है तो we have to work with discipline. अगर आप डिसिप्लिन में काम करोगे, छोटा सा स्टॉप लॉस लोगे, तो आगे जाके ये वाला आपका प्रॉफिट में भी कन्वर्ट हो जाएगा। तो डेफिनेटली वही हुआ आज और अच्छा खासा प्रॉफिट भी देखने को मिला। तो ट्यूसडे के लिए देख लेते हैं। ट्यूसडे अगर मार्केट अभी देखेंगे, डाउ जोन्स लगभग फ्लैट चल रहा है। तो इसके बदौलत अगर इंडियन मार्केट देखेंगे तो एस जी एक्स निफ्टी जो है 17,720 के आसपास चल रहा है, ठीक है। तो कल के लिए तीन इंपॉर्टेंट लेवल मैं आपको बता रहा हूँ यहाँ पे। तो पहला जो इम्पोर्टेंट लेवल रहेगा वो रहेगा 17,660 का। इसके ऊपर अगर मार्केट ओपन होता है और सस्टेन कर लेते हैं तो हमारा जो पहला टारगेट यहाँ पे रहेगा वो रहेगा 17,870 का। तो हमारा, मुझे लग रहा है कि कल मार्केट में पॉजिटिव मूवमेंट देखने को मिल सकता है। तो हम यहाँ पे कल पॉजिटिव मूवमेंट के लिए जाएंगे और सी साइड के लिए देखेंगे। अगर मार्केट ये जो लेवल है इसको अगर ब्रेक कर लेता है 17,660, और यहाँ पे जो एक लेवल यहाँ पे बना है, एक जोन बन गया है, तो मार्केट अगर 17,585 के नीचे आते हैं तब भी जाके हमें सेलिंग के लिए जाना है for a target of 17,420, ठीक है। अदरवाइज अगर मार्केट 17,660 को सस्टेन करेगा तो हमारा पहला टारगेट रहेगा 17,871 and next target will be 18,098। हालांकि ये डायरेक्टली मुझे नहीं लग रहा है कि हो सकता है, तो कल के लिए हम ये वाला टारगेट रख के चलिए 17,870 का। अगर इसको सस्टेन कर लेगा तो फिर से हमें और भी एक बड़ा मूव देखने को मिल सकता है टुवर्ड्स द लेवल ऑफ 18,098, मतलब 18,100, ठीक है। तो ये था निफ्टी का सिंपल सा एनालिसिस, यहाँ पे कुछ क्रिटिकल ऐसा नहीं है। तो in the same way bank Nifty का भी देख लेते हैं। तो बैंक निफ्टी में भी अच्छा खासा आज मूव देखने को मिला पहला सेशन में, जिसमें कि हम सी कर लिए थे। इसके बाद टॉप में हम छोटा सा एक पी कर लिए थे जो छोटे ट्रेडर है उन लोगों के लिए, तो इसमें भी 20 टू 25 पॉइंट्स का यहाँ पे प्रॉफिट देखने को मिला, ठीक है। तो कल के लिए बैंक निफ्टी का इंपॉर्टेंट लेवल क्या रहेगा, देखिए ये वाला लेवल है 41,200 का लेवल। इसके ऊपर अगर मार्केट ओपन होता है और सस्टेन कर लेता है तो हमारा जो टारगेट रहेगा 41,500, देन 41,800। बहुत ही अच्छा टारगेट दिख रहा है, तो एक बड़ा मूव देखने को भी मिल सकता है कल के लिए। अगर मार्केट फिर से यही जो 41,180 का लेवल का नीचे अगर ट्रेड करेगा तो हमारे लिए जो पहला टारगेट यहाँ पे रहेगा ये रहेगा ये टारगेट, ठीक है। डाउन साइड में जो टारगेट रहेगा 41,000 40,800, इसको अगर मार्केट ब्रेक कर लेगा फिर से हम देख सकते हैं 40,400 का लेवल, ठीक है। तो ये रहेगा हमारा बैंक निफ्टी का एनालिसिस। तो कल का जो जैसे मुझे लग रहा है कल मार्केट में हमें बुलिश मूव देखने को मिल सकता है, थोड़ा गैप अप होगा, इसके बाद हमें सी साइड का एक मूवमेंट हमें देखने को मिल सकता है, क्योंकि लगातार 2-3 दिन से मार्केट में थोड़ा डाउनफॉल देखने को मिला है। मार्केट पूरा टॉप बना के उसी टॉप से थोड़ा रिटेस्ट किया है नीचे। तो कल के सेशन में मुझे लग रहा है कि मार्केट में सी हीरो बन सकता है, ठीक है। तो ये हो सकता है, मैं प्रेडिक्शन कर रहा हूँ, लेकिन हम जो लेवल आपको दे रहे हैं लेवल के हिसाब से आप ट्रेड कीजिए तो आपको डेफिनेटली कल प्रॉफिट हो सकता है। तो this is the thing about Nifty and bank Nifty movement for Tuesday. तो अगर मार्केट आवर में कुछ अच्छा सा कॉल हम लोग को मिलता है तो definitely will try to provide. And again I am telling, जो भी कॉल आपको दिया जाता है विथ हाई प्रिसीशन दिया जाता है, हमारा ट्रेडिंग सेटअप के हिसाब से दिया जाता है। तो हमारा जो एक्यूरेसी आप चेक कर सकते हैं लगभग 90% है। तो डेफिनेटली आप हमारा टेलीग्राम में ज्वाइन कीजिए और हमारा जो फ्री कॉल्स का आप फ़ायदा ले सकते हैं। तो thank you, thank you for watching our video.